Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग इकॉनमी के लेक्चर को ही कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले मैंने तीन लेक्चर को कंप्लीट किया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उनको पहले देखिए, फिर इसको देखिएगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। आज हम लोग कैसे GDP को मेजर किया जाता है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। कौन-कौन से मेथड है GDP को, अ, मेजर करने का, वो हम लोग आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग, अ, डिस्कस करेंगे ग्रॉस value added, मतलब सकल मूल्य वर्धित। तो GVA कैसे कैलकुलेट किया जाता है इसमें हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। GVA कैलकुलेट किया जाता है जैसे किसी स्पेसिफिक सेक्टर है, कोई पर्टिकुलर सेक्टर को, अ, सेक्टर का GVA अगर हमको निकालना है तो हम इस मेथड से निकाल सकते हैं। मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर हम कोई, अ, आयरन इंडस्ट्री लिए, ठीक है, उसमें हम इनपुट दे रहे हैं, इसमें हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, मान लेते हैं कि वो एक्स है, ठीक है, तो इसमें कुछ आउटपुट आएगा, तो जो आउटपुट आएगा मैंने उसको मान लिया वाई, ठीक है, यानी मैंने इनपुट किया एक्स और आउटपुट हुआ वाई, तो इसमें से जो बेनिफिट होगा, तो बेनिफिट क्या होगा, वाई जो आउटपुट आया और माइनस इनपुट, तो उसमें घटा देंगे तो वो क्या हो जाएगा, मेरा बेनिफिट हो जाएगा। तो जो बेनिफिट आएगा वही हो गया आपका GVA, ठीक है, ग्रॉस value added, ठीक है। इस मेथड से आप कोई भी स्पेसिफिक, अ, इंडस्ट्री हो, ठीक है, उसके आप GVA को निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आप पूरी कंट्री के, अ, इंडस्ट्री को अगर निकालना चाहते हैं कि सारी कंट्री के, जो कंट्री की जितनी भी कंपनी है, इंडस्ट्रीज़ है, तो उसका अगर आप GVA निकाल सक-, निकालना चाहते हैं तो आप सिग्मा लगा देंगे, GVA, ठीक है, is equal to sigma Y minus X, ठीक है। इस तरह से कंट्री में जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं उसके GVA को आप कैलकुलेट कर सकते हैं और वही क्या हो जाएगा, GDP हो जाएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस कर लेते हैं EXPENDITURE Method, यानी खर्च या व्यय विधि, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा है कंजप्शन यानी उपभोग प्लस इन्वेस्टमेंट निवेश प्लस गवर्नमेंट एक्सपेंडिंग यानी सरकारी खर्च प्लस एक्सपोर्ट यानी निर्यात माइनस इंपोर्ट यानी आयात, ठीक है। आयात और निर्यात में क्या अंतर होता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे ब्रीफली जान लेते हैं। अगर इंडिया, मान लीजिए इंडिया किसी कंट्री को कोई चीज़ देता है यानी बेचता है, ठीक है, तो कहलाएगा वो एक्सपोर्ट। अगर इंडिया कोई अदर कंट्री से कोई चीज़ खरीदता है तो उसे हम लोग कहेंगे इंपोर्ट, ठीक है। यानी किसी कंट्री को, किसी अदर कंट्री को कोई चीज़ बेचना एक्सपोर्ट कहलाएगा और किसी अदर कंट्री से कोई चीज़ खरीदना वो इंपोर्ट कहलाएगा, ठीक है। ये इसमें बेसिक अंतर होता है, आप इसको समझ सकते हैं। तो इसको आप सिंपल वे में लिख सकते हैं। सी हम यहाँ पे ले लेंगे, C plus I plus government spending plus एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट बराबर आपका क्या हो जाएगा, GDP. तो आप इस मेथड से आसानी से GDP को कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट है इनकम मेथड, ठीक है, यानी आई मेथड है। इसमें क्या किया जाता है, जितना भी इनकम होता है, ठीक है, टोटल ऑल इनकम आपका होगा, उसको क्या कर लिया जाएगा, कैलकुलेट कर लिया जाएगा और GDP निकाल लिया जाता है, ठीक है। तो ये मेथड अभी इंडिया में यूज़ नहीं किया जाता है, इनकम मेथड इंडिया में यूज़ अभी नहीं किया जाता है। तो इस तरह से आप किसी अगर स्पेसिफिक सेक्टर का निकालना है तो आप ग्रॉस value added method से निकाल सकते हैं। उसके बाद हम लोग कंपोनेंट्स ऑफ इंडिया GDP को डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। मेजर कंपोनेंट्स की अगर बात करेंगे, ब्रॉड सेक्टर की बात करेंगे तो तीन है, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी, ठीक है। तो प्राइमरी जो सेक्टर है इसमें क्या-क्या आता है, एग्रीकल्चर कृषि, माइनिंग खनन, ठीक है, क्वारिंग पत्थर तोड़ना, वन मत्स्य पशुपालन एटीसी इसमें आता है प्राइमरी सेक्टर में, ठीक है। सेकेंडरी की बात करें हम लोग तो सेकेंडरी में आता है कंस्ट्रक्शन, प्रोसेसिंग, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, ठीक है। उसके बाद हम लोग डिस्कस कर लेते हैं टर्शियरी सेक्टर यानी तृतीय क्षेत्र, इसे सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है, सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है, ठीक है। ट्रांसपोर्ट यानी परिवहन, कम्युनिकेशन संचार, सर्विसेज सेवाएं, बैंकिंग, रेलवे ईटीसी इसमें टर्सरी सेक्टर में आता है, ठीक है। तो इसमें सबसे ज़्यादा जो GDP में कंट्रीब्यूट करता है तो वो करता है आपका तीसरा सेक्टर, ठीक है, तीसरा करता है, उसके बाद दूसरा करता है, फिर आपका क्या करता है, वन करता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो GDP में कंट्रीब्यूट करता है वो आपका थर्ड टर्सरी सेक्टर करता है, फिर सेकंड सेक्टर करता है यानी आपका सेकेंडरी सेक्टर, उसके बाद आपका प्राइमरी सेक्टर, ठीक है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इकोनॉमिक सर्वे, ठीक है, CSO central statistical organisation का कहना है कि टोटल फाइव सेक्टर है, लेकिन उसमें से तीन सेक्टर ब्रॉड सेक्टर है जो हम लोगों ने डिस्कस किया, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी, ठीक है। तो पांच सेक्टर में दो सेक्टर और कौन-कौन से हैं, ये है आपका फायर, ठीक है, फाइनेंस, इंश्योरेंस, रियल एस्टेट, और फिफ्थ है आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, डिफेंस, इसको फाइव में रखा गया है, ठीक है। तो आज हम लोगों ने देखा कि कैसे GDP को कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है, वेरी सिंपल वे में हम लोगों ने डिस्कस किया। इससे पहले हम लोगों ने GDP के बारे में डिस्कस किया है, आप चाहे तो उस वीडियो को पहले देखें, उसके बाद इसको देखिएगा तो आपको समझ में ज़्यादा आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।